Welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. आज की इस वीडियो में हम 66th BPSC प्रारंभिक परीक्षा की कट ऑफ को लेकर एनालिसिस करेंगे। लेकिन एनालिसिस करने से पहले उन सारे पहलुओं पर हम चर्चा करेंगे जिसको हमने इस कट ऑफ एनालिसिस में ध्यान रखा है। हमने कोशिश की है कि कट ऑफ एनालिसिस पूर्णतः तार्किक रहे, लेकिन आप ये अगर सोचेंगे कि आपके मन के अनुसार ही यह कट ऑफ होगा तो ऐसा नहीं हो सकता है। इस बार जो हमने चीज़ें ध्यान रखी हैं इसमें नंबर ऑफ सीट्स कितनी थी, अटेंडेंस कितनी रही, पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या था, ई डब्ल्यू ई फैक्टर क्या हो सकता है, ई ऑप्शन ने किस तरीके से खेल किया इस बार, category wise sixty six sixty fifth B P S C, sixty fourth B P S C, sixty third B P S C में कट ऑफ क्या रहे थे। हमने आपसे एक सैंपल सर्वे भी कराया था यूट्यूब चैनल पे ही और फेसबुक पे भी, उसमें भी लगभग हज़ार छात्रों ने भाग लिया है, उसमें उनका क्या रुझान रहा, इन सारे पहलुओं को हमने विचार कर कर कट ऑफ तैयार किया है। अब चलते हैं नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो इस बार 691 सीटें हैं, जबकि सिक्सटी फिफ्थ BPSC में 423 सीटें, चौंसठवीं BPSC में 1465 सीटें और तिरसठवीं BPSC में 355 सीटें थी। इस बार उपस्थिति की बात करें तो ये कहा जा रहा था कि कोरोना के कारण बहुत कम बच्चे आएंगे, ट्रैवल की सुविधा नहीं है, दिक्कत होगी, लेकिन जो न्यूज़पेपर है आज की उसकी कटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। 65% उपस्थिति रहने की बात प्रभात खबर की आज की न्यूज़ में कही गई है कि लगभग 65% यानी 2.7 लाख बच्चे छियासठवीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा में उपस्थित हुए हैं। पेपर की डिफ़िकल्टी लेवल की बात करें तो पेपर मॉडरेट था। इतिहास से संबंधित प्रश्न जहां आसान थे, पॉलिटी के क्वेश्चन को मॉडर्न श्रेणी में रखा गया। इकोनॉमी के क्वेश्चन टफ श्रेणी के थे, कंसेप्ट बेस्ड थे और ये ऑप्शन के बाद वो काफ़ी मुश्किल हो गए थे। ज्योग्राफी के क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के थे। बिहार स्पेशल के भी जहाँ कुछ क्वेश्चन आसान थे, प्रथम मुख्यमंत्री पूछा कि वहीं कुछ प्रश्न मुश्किल थे। मैथमेटिक्स के क्वेश्चन को आप मॉडरेट रख सकते हैं क्योंकि चार क्वेश्चन ऐसे थे जिनको आर्ट बैकग्राउंड के विद्यार्थियों को बनाना बेहद मुश्किल था। साइंस के जहाँ आधे क्वेश्चन मॉडरेट थे, वहीं आधे क्वेश्चन टफ श्रेणी के थे। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मॉडरेट थे। पेपर लीक की भी अफवाह उड़ी है, इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है कटऑफ पे? मेरा मानना है कि इस कटऑफ पे पेपर लीक का प्रभाव नहीं के बराबर पड़ेगा, क्योंकि सिविल सेवा की परीक्षाओं में प्रीलिम्स परीक्षा के लिए कोई भी विद्यार्थी पेपर लीक को लेकर कोई मोटी रकम देने को तैयार नहीं होता, क्योंकि उसे मुख्य परीक्षा में शामिल होना पड़ता है और इसकी भी पुष्टि नहीं हुई है। तो हमने इस फैक्टर को बहुत ही कम महत्व दिया है कि पेपर लीक हो गया है इसलिए कट ऑफ इंक्रीज होगा।
ई डब्ल्यू एस फैक्टर पिछली बार भी लागू हुआ था, जो कि जनरल कैटेगरी के कट ऑफ को कम से कम एक से दो नंबर ऊपर कर देगा। ई ऑप्शन जो कि सिक्सटी सेकेंड बीपीएससी से लागू है, जिसके कारण भी कुछ आसान किस्म के प्रश्न भी मुश्किल हो जाते हैं। ये पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है, आप देख सकते हैं कि जो सीटें हैं ना, वो केवल कट ऑफ को प्रभावित नहीं कर सकती। अगर वो प्रभावित करती तो चौंसठवीं बीपीएससी में कट ऑफ 97 गया था, जबकि सीटें कितनी थी चौदह सौ पैंसठ। यानी पेपर का डिफिकल्टी लेवल बहुत मैटर करता है। इसी तरह आप देखें नाइन्टी सिक्स थे सिक्सटी थर्ड बीपीएससी में, विभिन्न कैटेगरियों का हमने कट ऑफ आपको शो कर दिया है। आप चाहें तो आधिकारिक वेबसाइट पर भी उपलब्ध है यह कट ऑफ, वहाँ से भी मैच कर सकते हैं। तो इतने पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए एक सैंपल सर्वे है, उसको भी मैं दिखला दे रहा हूँ। हमने प्रश्न पूछा कल शाम में कि आपके अनुसार सिक्सटी सिक्स बीपीएससी प्रीलिम्स का कट ऑफ कितना जाना चाहिए। लगभग इसमें आठ सौ सत्तावन छात्रों ने अभी तक पार्टिसिपेट किया था। उनका मानना था कि कट ऑफ 96 जो है 45 परसेंट और 100 30 परसेंट छात्रों ने राय व्यक्त की है। इसके साथ ही साथ हमने एक और प्रश्न पूछा था कि छियासठवीं बीपीएससी में विभिन्न स्रोतों से उत्तर मिलने के बाद आपको कितना अंक प्राप्त हो रहा है, ईमानदारी के साथ साझा करें। 25 परसेंट छात्रों ने कहा कि 100 से 110 के बीच में आ रहे हैं। 95 थर्टी थ्री परसेंट छात्रों ने कहा कि पंचानवे से लेकर निन्यानवे के बीच में आ रहे हैं। इन सारे मार्क्स को हमने लगभग पाँच अंक घटा के कंसिडर किया है, क्योंकि प्रारंभिक जब बच्चे मार्क्स शेयर करते हैं तो कम से कम उसमें पाँच नंबर की त्रुटि होती है, वो पाँच नंबर अधिक जोड़ लेते हैं औसतन समानता बच्चे कुछ बच्चों को छोड़कर। अब हम बात कर लेते हैं इस बार कट ऑफ की। अगर हमारे कट ऑफ पे ना आपको कोई संदेह हो तो आप हमारे प्रीवियस ईयर का कट ऑफ बिहार दरोगा मेंस 2018 उठा के जाकर देख लें, same to same carry forward किया था, चैनल पे पड़ा हुआ है। इसके साथ ही साथ पिछला प्रीलिम्स यानी sixty fifth prelims cut off analysis भी देख लें, जिसमें दो नंबर का अंतर आया था, यानी कि दो मार्क हमने कम बताए थे कट ऑफ। इस बार हमने निर्णय लिया है कि कोई लोकप्रिय कट ऑफ आपके लिए लाएं, ऐसा नहीं, कट ऑफ वही रहेगा जो आपको भले थोड़ी देर के लिए अच्छा नहीं लगे, कड़ू लग, कड़वा लगे, लेकिन इस बार कट ऑफ में एक से दो नंबर का इजाफा होने की पूरी संभावना है। अनरिजर्व का कट ऑफ एक सौ plus minus two, U R female ninety two plus minus one, E W S ninety four plus minus one, E W S female eighty eight plus minus one, O B C ninety five plus minus one, O B C female eighty six plus minus one, E B C ninety three plus minus one, EBC female 84 plus minus one, SC 87 plus minus one, SC female 80 plus minus one, ST 90 plus minus one, ST female 82 plus minus one. Freedom fighter category में cut off 88 plus minus one रहने की उम्मीद है। अगर इस रेंज में आपके नंबर आ रहे हैं तो आप मुख्य परीक्षा के लिए लग जाएं, क्योंकि मैं हमेशा कहा करता हूँ prelims is a matter of fact, mains is a matter of art. अगर आपका प्रीलिम्स हो रहा है तो अच्छी बात है, नहीं भी हो रहा है तो कोई बहुत चिंता की बात नहीं होती, आप अगले बार कर लेंगे। लेकिन अगर आप बार बार मेंस नहीं हो रहा है तो चिंता का विषय हो जाता है, क्योंकि आपने फैक्ट चार कम पढ़े हैं, चार गलत हो गए, आपका प्रीलिम्स रुक सकता है। लेकिन अगर मुख्य परीक्षा में आप बार बार असफल हो रहे हैं तो उसमें एक समस्या उत्पन्न हो जाती है, इसलिए मुख्य परीक्षा में लग जाएं अभी सही। Best of luck.